बच्चों, आज आपके चेहरे को चमकने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि आज का जो DIY लाई हूँ वो जादुई चमक देगा आपके चेहरे पर। यकीन मानिए, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। एक बार यदि आपने ट्राई कर लिया, इसे लगा लिया, यूज़ कर लिया, फिर बस आप आशिक हो जाएंगे। तो चलिए बताती हूँ आज इस DIY को बनाएंगे कैसे।
और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
इसे बनाने के लिए सबसे पहले मुझे चाहिए क्या, वो चाहिए चुकंदर। अब जो बीट रूट है उसे साफ पानी से वॉश कर लीजिए और पोंछ लीजिए, उसे छील भी लीजिए। अब इसे साफ ग्रेटर से ग्रेट करिए। करीब करीब मुझे आधा बीट रूट चाहिए। बीट रूट जो है हमारी सेहत के लिए ही नहीं, हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसमें विटामिन सी होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। त्वचा की सारी समस्याओं को दूर करता है। चुकंदर स्किन के लिए गुणकारी है। नेचुरल ग्लो देने में और दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन की समस्याओं को दूर करने में ये बहुत ज़्यादा गुणकारी है। इसे मैंने ग्रेट कर लिया है।
और हाँ बच्चों, जो दूसरा इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ ना, गाजर, जिस भी सीजन की गाजर हो, अभी जैसे ऑरेंज गाजर आई वो भी चलेगी। इस गाजर को हम यूज़ करेंगे।
गाजर में भी विटामिन सी होता है और साथ में एक बहुत ज़्यादा प्रभावशाली एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि ये सूरज की किरणों से हमें बचाने में बहुत मदद करता है। गाजर से हमारी त्वचा मुलायम भी होती है, चमकदार भी होती है।
और हाँ, चैनल पर अगर नए आए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे पता है आप मेरे वीडियो देखते हो, वीडियो देखने के बाद पसंद भी करते हो, लेकिन सब्सक्राइब करने से डरते हो। सब्सक्राइब करना तो टोटल फ्री है।
अब हम लेंगे एक कांच का जार या कटोरी। इन दोनों चीज़ों को ऑयल के अंदर इन्फ्यूज़ करेंगे। ऑयल को डायरेक्ट नहीं पकाएंगे, इन्फ्यूज़ करेंगे। तो या तो आप 10-15 दिन के लिए धूप में इसे रख दीजिए, पर उससे बहुत बढ़िया आपको एक और तरीका बताती हूँ जो कि मिनटों में आपका तैयार हो जाएगा। जैसे कि मैंने एक जार लिया, उसमें 2 टेबलस्पून ग्रेटेड गाजर डाली है। गाजर जो भी आपको मिल जाए, मौसम वाली मिले या ये मिले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 2 टेबलस्पून चुकंदर बीट रूट को ग्रेट करके डाल दें। उसके बाद इसमें तीसरी चीज़ डालें जो कि आपको पौधे में ही मिल जाएगी, गुड़हल, जिसको हिबिस्कस का फूल कहते हैं। मेरे पास 2 कलियां थी, पौधा लगा हुआ है, 2 कलियां थी जिसे मैंने तोड़ लिया था। इसकी पत्तियों को मैं तोड़ के इसी में डाल देती हूँ। हिबिस्कस जो होता है हमारे बालों व स्किन के लिए नेचुरल शाइन देता है। अब हम इसमें डालेंगे 4 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल या बादाम का तेल। दोनों में से जो भी आपको सूट करे वो ले सकते हैं। आपको कोकोनट ऑयल भी यूज़ करते हो आप फेस के लिए तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हो। बस 4 टेबलस्पून डाल दीजिए। अब सारी चीज़ों को आपको डबल बाउलर में पकाना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। एक कढ़ाई रख दी, पानी डाल दिया, उसमें कपड़ा रख दिया, तह करके गैस स्लो करके इस बॉटल को मैं रख देती हूँ। इसे मिक्स करते रहिए बीच बीच में, 10 से 15 मिनट तक आप इसे इन्फ्यूज़ होने दीजिए। आप देखेंगे 15 मिनट बाद इसका कलर कितना बढ़िया हो गया, मतलब ऑयल जो लाइट कलर था ना, अब बिल्कुल डार्क कलर हो गया। इसमें गाजर और चुकंदर का पूरा इन्फ्यूज़न आ गया है। अब आप क्या करेंगे, इसे निकाल कर थोड़ी देर ठंडा कीजिए और साफ कपड़े से इसे छान लीजिए। जब भी आप यूज़ करें इसे मिक्स करके यूज़ करें और ड्रॉपर से यूज़ करें। एक साफ बॉटल में भर के रखें, क्योंकि ये ऑयल में हमने इन्फ्यूज़ किया है तो ये खराब होने का कोई चांस ही नहीं है।
अब बच्चों, सीरम तो बनकर तैयार हो गया। इसे आप हमेशा जब भी यूज़ करें ड्रॉपर से यूज़ करें, मिक्स करके ही यूज़ करें, क्योंकि बीट रूट और गाजर है ना, थोड़ा नीचे से बैठ जाता है। तो जब भी आप यूज़ करें उसे थोड़ा शेक कर लें, फिर आप उसे यूज़ करें। और ओवरनाइट जब आप इसे लगाएंगे तो चेहरा ऐसे चमकेगा सुबह कि आपसे सभी पूछेंगे। और हाँ बच्चों, आपको रिजल्ट तब ज़्यादा मिलेगा जैसे एक और एक ग्यारह हो जाते हैं ना बच्चे, बिल्कुल वैसा ही। जैसे कि अगर आपने स्क्रब भी कर दिया चेहरे पर, गर्दन पर, हाथों में, उसके बाद सीरम लगाया तो बस उसका मज़ा ही कुछ और आएगा।
तो स्क्रब बनाने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको चाहिए टमाटर, बस उसका आधा पीस ले लीजिए। टमाटर लीजिए और आपके घर में थोड़ी सी कॉफ़ी और कास्टर शुगर या शक्कर का बूरा आप ले लीजिए और चेहरे पर या हाथ पर या गर्दन में जहाँ भी आपको यूज़ करना है इसे स्क्रब कर दीजिए। टमाटर अपना फ़ायदा देगा, कॉफ़ी अपनी फ़ायदा देगी और जो चीनी है ना वो उससे स्क्रब करने में मदद करेगी। जो डर्ट, जो डेड स्किन है उससे रिमूव करने में मदद करेगी। इसे 2-3 मिनट के लिए अच्छे से रब कर दीजिए, उसके बाद साफ पानी से वॉश कर लीजिए। अब आप कपड़े से जब पोंछेंगे ना, उसके बाद इसी सीरम को मिक्स करते हुए ड्रॉपर से आप यूज़ करेंगे तो हैरान हो जाएंगे, इतनी अच्छी शाइन, इतना अच्छा चेहरा लगेगा आपका, ग्लो करेगा। हर एक आपसे यही पूछेगा आज चेहरे पर कितना महंगा फेशियल कराया है। यकीन मानिए फेशियल कराने में भी जितना फ़ायदा हमें नहीं मिलता उतना आपको इस घर में रखी हुई चीज़ों से बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। आप करके देखिए, मुझे पता है आप खुद कमेंट करके मुझे बताएंगे कि हमें बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिला। यही तो मुझे चाहिए बच्चों। तो बस आप इसे यूज़ कीजिए बिना टेंशन के। आप घर में ही रखी हुई चीज़ों का यूज़ करके एक अमेजिंग सा रिजल्ट अपनी स्किन को दीजिए।